हे गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो X60 सीरीज के बारे में ये स्मार्टफोन सीरीज काफी जल लाँच होने वाली है और इसमें आपको तीनी स्मार्टफोन देखने को मिल जाएंगे वीवो X60, X60 Pro और X60 Pro Plus ये तीनों स्मार्टफोन गिंबल लाइक कैमरा सेटप के साथ आने वाले हैं जैसा कि आप जानते हैं X50 सीरीज को लाँच किया गया था एक गिंबल लाइक कैमरा सेटप के साथ तो ये तीनों स्मार्टफोन उसी कैमरा सेटप के साथ आने वाले हैं ले Vivo X50 Pro smartphone के बारे में यह smartphone Indian market में launch होने वाले हैं और यहाँ पर आपको दो ही smartphone देखने को मिल जाएंगे Vivo X60 और X60 Pro जो इसका Pro Plus model है वो आपको बाहर की country में देखने को मिलेगा तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब करें ऐसी ही latest tech videos के लिए तो गाइस सबसे पहले बात करें इसके design को लेकर तो इसमें काफी minor changes देखने को मिल जाएंगे इसकी previous series से लेकर X50 में जो आपको design देखने को मिला था ऐसा ही सेम आपको X60 series में देखने को मिलने वाला है बात करें इसके display को लेकर तो गाइस यहाँ पर आपको curve design display देखने को मिलने वाली है जहाँ पर center punch hole design selfie camera का support भी देखने को मिल जाता है ऐसा सेम आपको Samsung के smartphone में देखने को मिलता है लेकिन गाइस यह smartphone काफी flagship level के smartphone देखने में लगते हैं तो गाइस इसमें आपको देखने को मिलेगी 6.65 inches की एक full HD plus OLED display जो की 120 Hz के higher refresh rate के सा देखने को मिल जाएगा जिससे आपका viewing experience भी काफी अच्छा रहने वाला है बात करें इसकी performance को लेकर तो गाइस इस smart phone में आपको exynos 1080 का chipset देखने को मिल जाएगा जो की 5G support के साथ आने वाला है यह 5 nanometer के architecture पर रन करता है जो की काफी power efficient रहने वाला है लेकिन गाइस अगर हम बात करें इसके pro plus model की तो यह smartphone आपको देखने को मिलेगा snapdragon 880 chipset के साथ 8GB and 12GB के ram variant और 128GB और 256GB की storage capacity के साथ यह smartphone देखने को मिलने वाले हैं तो गाइस इसमें आपको देखने को मिलेगा android 11 का support और exynos OS का custom OS भी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है जो की view की तरफ से आपको देखने को मिल जाता है इसी के साथ बात करें इसके camera setup को लेकर तो यहाँ पर जो इसका pro model है उसमें आपको quad camera setup देखने को मिल जाएगा जिसमें primary sensor होने वाला है 48MP का और यह gimbal like camera setup के साथ आने वाला है जिसकी image quality को यहाँ पर improve किया गया है इसी के साथ 13MP का एक ultra wide angle lens 13 16MP का एक portrait lens और इसी के साथ 8MP का एक periscopic lens भी देखने को मिल जाता है जिससे आप 60X तक का zoom कर पाएंगे लेकिन गाइस जो इसका non pro model है वहाँ पर आपको triple camera setup ही देखने को मिल जाता है इसमें आपको एक periscopic lens देखने को नहीं मिलने वाला है तो गाइस अगर हम बात करें इसक क्लिम बनाने के लिए इसमें इस बैटरी का यूज किया गया है इसी के साथ अगर हम बात करें इसके कुछ other features की तो इसमें in display fingerprint sensor का support देखने को मिल जाएगा stereo speakers लेकिन गाइस इसमें आपको 3.5 mm headphone jack देखने को नहीं मिलने वाला है तो गाइस हम बात करें इसकी launch date को लेकर तो इंडियन मार्किट में दो ही smartphone launch होने वाले हैं X60 and X60 Pro इसका जो pro model है वो आपको other countries में देखने को मिल जाएगा वाइस आप हमें comment कर सकते हैं कि यह आपको smartphone कैसा लगा और क्या आप इस smartphone के लिए interested हैं और गाइस अगर आप हमारे channel पर नहीं है तो channel को subscribe करें और इस video को like करें ह में support करें ऐसी latest videos के लिए तो guys मिलते हैं अपनी next video में thanks for watching